नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे succulent के बारे में। ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा। दोस्तों, क्या हम सभी रंग बिरंगे SUCCULENTS से आकर्षित नहीं होते हैं? मुझे यकीन है कि आपको मेरे SUCCULENTS इसलिए सुंदर लगते हैं क्योंकि उनमें सुंदर रंग हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये रंग परमानेंट नहीं है, ये सब दी गई स्थिति पर निर्भर करता है। अगर आप सही कंडीशन नहीं देंगे तो रंग फीका पड़ जाएगा। SUCCULENTS केवल कुछ फैक्टर्स पर ही रंगीन रहेंगे। इसे कितनी धूप मिलती है और कितनी देर तक, आपकी क्लाइमेट कैसी है। जितना ठंडा वातावरण उतना अधिक रंग। सूरज की रोशनी के अलावा पर्यावरण एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सिर्फ इसलिए कि सेलर की तस्वीर में succulent लाल दिखता है, इसका मतलब यह नहीं है कि यह लाल ही रहेगा। यदि आप उचित धूप नहीं देते हैं और आप बहुत अधिक फर्टिलाइजर देते हैं तो रंग फीका पड़ने लगेगा और यह हरा दिखने लगेगा। लेकिन मान लीजिए कि आप सुबह की अच्छी धूप देते हैं और फर्टिलाइजर का उपयोग नहीं करते हैं, फिर भी चांसेस है कि succulent अभी भी उतना लाल नहीं दिखेगा जितना लाल खरीदा गया था। तो फिर यहाँ कारण पर्यावरण हो सकता है। मैं आपको एक उदाहरण दूंगा। मैंने इस succulent को दो साल पहले खरीदा था। जब मैंने इसे खरीदा था तो आप देख सकते हैं कि इसका रंग पर्पल था, लेकिन एक हफ्ते के बाद पर्पल रंग फीका पड़ने लगा। इन दो वर्षों में पर्पल रंग कभी वापस नहीं आया। मैं पूरी सुबह सीधी धूप देने के बावजूद यह सर्दियों में लाल हो जाते हैं, लेकिन कभी पर्पल नहीं होते। अब आप सोच रहे हैं कि ऐसा क्यों? क्योंकि यह succulent नागालैंड से आया था और मैं बेंगलुरु से हूं, इसलिए क्लाइमेट और वातावरण में बहुत अंतर है। वहां की जलवायु के कारण यह पर्पल था, शायद ठंडा मौसम था, लेकिन यहां यह संभव नहीं है, इसलिए इसका रंग बदल गया। एक और बात जो मैंने नोटिस की है वह है, लोग सस्ते succulent पौधे खरीदना चाहते हैं। मुझे पता है कि हम बहुत अधिक पैसा खर्च नहीं करना चाहते हैं, इसलिए लोग कम कीमत और अधिक SUCCULENTS पौधे चुनते हैं, जिसका मतलब है, मान लीजिए कि कोई चार सौ रुपये में पांच छोटे आकार के succulent बेच रहा है और एक मदर प्लांट है तीन सौ रुपये में। लोग पहला विकल्प क्यों खरीदते हैं? क्योंकि इसकी कीमत कम है और SUCCULENTS अधिक है। कृपया ऐसा न करें। आपको क्वांटिटी के बजाय क्वालिटी के साथ जाने की जरूरत है। आप किसी प्रतिस्पर्धा में नहीं हैं कि आपके पास बहुत सारा SUCCULENTS होना चाहिए। मैं आपको कारण बताऊंगा।
कि क्यों छोटे SUCCULENTS एक अच्छा विकल्प नहीं है, क्योंकि छोटे आकार के SUCCULENTS बहुत नाजुक होते हैं और नए वातावरण में बहुत अच्छी तरह से अनुकूलित नहीं होते हैं। मान लीजिए कि किसी कारण से उनमें सड़न हो गई है, क्योंकि SUCCULENTS छोटे होते हैं, बचाने का कोई भी मौका शायद ही होता है। लेकिन एक मदर प्लांट बहुत स्थिर और मजबूत होता है, यह नए वातावरण में बहुत अच्छी तरह से अनुकूलित हो जाएगा। यहां तक कि किसी कारण से स्टेम सडन या जड़ सडन है, आपके पास अभी भी उस हिस्से को काटने का मौका है जो संभव नहीं है। छोटे आकार के succulent के मामले में, क्योंकि वहां मुश्किल से ही कोई स्टेम होता है। साथ ही पोस्टल सर्विस के दौरान पत्तियों के टूटने की संभावना अधिक होती है। छोटे आकार के SUCCULENTS में कम पत्तियां होती हैं। इस मामले में एक मदर प्लांट में अधिक पत्तियां होती हैं जो अधिक मजबूत होती हैं, वे आसानी से नहीं टूटेंगी और अगर वे टूटेंगी भी तो ये ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि मदर प्लांट बड़ा होता है और उसमें बहुत अधिक पत्तियां होती हैं, इसलिए सही प्रकार चुनें। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।